महाराष्ट्र के उच्च शिक्षा मंत्री चंद्रकांत पाटिल ने बाबा साहेब आम्बेडकर और अन्य महापुरुषों के खिलाफ भीख मांगने वाले अपने वाक्य को लेकर भले ही माफी मांग ली हो, लेकिन यह मामला खत्म होता हुआ नजर नहीं आ रहा। इस मामले में अब बुद्धिस्ट सोसाइटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष राजरत्न आम्बेडकर ने चंद्रकांत पाटिल के ऊपर स्याही फेंके जाने के वाक्य को सही ठहराया है। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी कहा कि वह अपनी तरफ से इस काम को करने वाले समता दल के उस कार्यकर्ता को एक लाख रुपए का इनाम देंगे। उन्होंने कहा कि वैसे तो यह काम हमारी तरफ से होना चाहिए था, लेकिन हमें यह मौका नहीं मिल पाया, इसलिए जिस व्यक्ति ने यह काम किया है उसका पूरे आम्बेडकर परिवार की तरफ से धन्यवाद। राजरत्न बाबा साहेब आम्बेडकर के पपोत्र है। एक तरफ जहां महाराष्ट्र पुलिस मामले की जांच कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ यह विरोधाभासी बयान देकर आम्बेडकर सरकार भक्षने के मूड में नजर नहीं आ रहे। राजरत्न आम्बेडकर ने कहा कि स्वर्गीय बाबा साहेब आम्बेडकर एक सूरज की तरह है, अगर कोई सूरज पर थूकने का प्रयास करेगा तो पलट कर थूक उसी के मुंह पर गिरेगा। मुझे लगता है कि कल परसों वही थूक काली स्याही के रूप में चंद्रकांत पाटिल के मुंह पर गिरी है। यह बात उन्होंने भंडारा जिले के लाखनदूर में आयोजित धम्म सम्मेलन में कही। दरअसल पाटिल ने पिछले सप्ताह ये बयान दिया कि महाराष्ट्र में ज्योतिबा फुले, डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर और कर्मवीर भाऊराव पाटिल जैसे महान लोगों को स्कूल खोलने के लिए लोगों से भीख मांगनी पड़ी थी। महाराष्ट्र बीजेपी के नेता और राज्य के उच्च शिक्षा मंत्री चंद्रकांत पाटिल ने बीते शुक्रवार को, क्योंकि तब सरकारी स्कूलों को अनुदान नहीं देती, महापुरुषों द्वारा स्कूल खोलने के लिए लोगों से भीख मांगने वाले उनके इस बयान को विपक्ष ने महापुरुषों का अपमान बताया है। विपक्ष का आरोप है कि इन महापुरुषों ने कभी भी किसी के लिए भीख नहीं मांगी, बल्कि समाज के उत्थान के लिए जन सहयोग का सहारा लिया था। Bureau report, metro Mumbai.